जय हिंद फ्रेंड, आज के जो टॉपिक है हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्या, उपनाम, कथन और पुस्तकें, जो कि हम टॉप फोर्टी देखेंगे। फुट कोई प्रश्न हम देखेंगे, जैसे कि आज का टॉप क्वेश्चन है, भारतीय बिस्मार्क के रूप में किसे जाना जाता है और भारत की कोकिला किसे जाना जाता है। अगर ये दोनों क्वेश्चन के आंसर मालूम होगा तो कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर करेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी का प्रिय गीत वैष्णव जन तो किसने रचा था? ये गांधी जी का प्रिय गीत है वैष्णव जन तो। इसका रचयिता कौन थे? नरसिंह मेहता थे। कौन थे? नरसिंह मेहता। नरसिंह मेहता के द्वारा लिखा गया वैष्णव जन तो ये गांधी जी का सबसे प्रिय गीत था। ठीक है, ध्यान रखेंगे। इसके बारे में देख लेते हैं यहाँ पे। वैष्णव जन तो तेने कहिए, वैष्णव जन तो तेने कहिए अत्यंत लोकप्रिय भजन है, जिसकी रचना पंद्रहवीं शताब्दी के संत नरसिंह महेश ने की थी। यह गुजराती भाषा में है। महात्मा गांधी के नित्य की प्रार्थना में यह भजन भी सम्मिलित था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number two, the Indian war of independence, the Indian war of independence नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो V D Savarkar. The Indian war of independence नामक पुस्तक के लेखक वी डी सावरकर थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर थर्ड। थर्ड क्या है? यह विचार किसने विकसित किया? साधन ही उद्देश्यों का औचित्य बताता है। क्या साधन ही उद्देश्यों का औचित्य बताता है? किसने विकसित किया? तो महात्मा गांधी द्वारा ही विकसित किया गया है। क्या कि साधन ही उद्देश्यों का औचित्य बताता है, किसके द्वारा? तो महात्मा गांधी द्वारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर फोर, भारत की कोकिला, भारत की कोकिला किसे कहा जाता है? सरोजिनी नायडू को। सरोजिनी नायडू को भारत की कोकिला के नाम से जाना जाता है। किसे? सरोजिनी नायडू को। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर फाइव, किसे भारतीय बिस्मार्क के रूप में जाना जाता है? किसे भारतीय बिस्मार्क के रूप में जाना जाता है बताना है। तो बल किसे जाना जाता है बताना है यहाँ पे क्या हो जाएगा? वल्लभ भाई पटेल। वल्लभ भाई पटेल, वल्लभ भाई पटेल को भारतीय बिस्मार्क के रूप में जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स क्या है? भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया? दादा भाई नौरोजी ने। भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, question number seven, British House of Commons, British House of Commons में चुने जाने वाला पहले भारतीय कौन था? तो दादा भाई नौरोजी थे। क्या ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में चुने जाने वाला पहला भारतीय दादा भाई नौरोजी ही हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर एट, भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति का अपवहन यानी कि ड्रेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो दादा भाई नौरोजी ने किए थे। यानी कि ड्रेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत का प्रतिपादन दादा भाई नौरोजी थे।
क्वेश्चन नंबर नाइन, गांधी जी को माना जाता है, क्या माना जाता है? गांधी जी एक दार्शनिक और अराजकतावादी थे। गांधी जी एक दार्शनिक और अराजकतावादी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखते हैं टेन, आनंद मठ पुस्तक के लेखक कौन है? आनंद मठ पुस्तक के लेखक कौन है? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। आनंद मठ पुस्तक के लेखक बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर इलेवन, महात्मा गांधी अर्धनग्न फकीर है, यह उक्ति किसने कही थी? बताना है। तो विंस्टन चर्चिल ने, विंस्टन चर्चिल ने कहा था कि महात्मा गांधी एक अर्धनग्न फकीर है। किसने कहा था? विंस्टन चर्चिल ने ये बात कही थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेल्व, करेंगे या मरेंगे, गांधी जी ने राष्ट्र को यह मंत्र किस जन आंदोलन का अवसर पर दिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के अवसर पर दिए थे, करेंगे या मरेंगे। अगला देखते हैं, करो या मरो, करो या मरो का प्रसिद्ध नारा किसने दिया? महात्मा गांधी ने दिया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, वापस वेदों की ओर का आह्वान किसने किया? स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा किया गया। वापस वेदों की ओर का आह्वान स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करने वाला पहला यूरोपियन कौन था? भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करने वाला पहला यूरोपियन कौन था? तो चार्ल्स विलिंगसन थे। चार्ल्स विलिंगसन जो कि भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करने वाले पहला यूरोपियन थे। अगला देखते हैं, सिखों के पवित्र पुस्तक आदि ग्रंथ, सिखों की जो पवित्र पुस्तक होता है आदि ग्रंथ का संकलन किसने किया? तो गुरु अर्जुन देव ने किया। किसने किया? गुरु अर्जुन देव ने किया था। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड सेवेंटी, देशबंधु की उपाधि किसके साथ है? तो सी आर दास को। सी आर दास को देशबंधु की उपाधि के नाम से भी जाना जाता है। किसे? सी आर दास को। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह कथन किसका है? तो लोकमान्य तिलक। ध्यान रखेंगे ये भी क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, कौन यंग इंडिया और हरिजन का संपादक है? कौन यंग इंडिया और हरिजन का संपादक है? कौन है? तो महात्मा गांधी है। कौन है? महात्मा गांधी। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अमर राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय है। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय वंदे मातरम की रचयिता है। Question number twenty one, frontier Gandhi के पद से कौन संबंधित है? खान अब्दुल गफ्फार खान को फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता है। किसे? खान अब्दुल गफ्फार खान को। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे Question number twenty two, lady with the lamp, lady with the lamp के नाम से कौन विख्यात है? फ्लोरेंस नाइटिंगेल। फ्लोरेंस नाइटिंगेल को लेडी विद द लैम्प के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड, सारे जहां से अच्छा राष्ट्रभक्त गीत निम्नलिखित में से किसने लिखा? तो मोहम्मद इकबाल ने लिखा। तो मोहम्मद इकबाल ने सारे जहां से अच्छा ये राष्ट्रभक्त गीत लिखे थे। किसने? मोहम्मद इकबाल ने लिखे थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, भारत में प्रकाशित होने वाले प्रथम समाचार पत्र का नाम क्या था? The Bengal gazette. क्या नाम था? द बंगाल गजट नाम था। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, किसने कहा था आप मुझे खून दो मैं तुम आपको स्वतंत्र दूं? किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस कि तुम मुझे खून दो मैं तुझे आज़ादी दूंगा। सुभाष चंद्र बोस का ये नारा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित जन गण मन सर्वप्रथम जनवरी उन्नीस सौ बारह में किस नाम से प्रकाशित हुआ? तो भारत भाग्य विधाता के नाम से प्रकाशित हुआ। तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करेंगे। आज के इतने ही, धन्यवाद।